अभी तक नियूस पेपर एप डॉयलिमेंट कोर्स में हमने बहुत सारी चीजें कवर करनी हैं लेक्स से यहां पे अगर मैं फिक्मा लिखके सर्च करता हूं अगर स्पेलिंग सही हो तो यहां पे नियूस सर्च आर्टिकल्स जो हैं वो पेज हमारा से इतना काम कर रहा है उसम हमारी चीजें हमारी काम कर रही है कैटर्गरी से यह काम कर रही है लैट से मैं इंटर्टेन्मेंट में जाता हूं सब्मिट करता हूं यह चीज हमारी काम कर रही हैं हम उसको यूरल में प्रोपर्ली सैट कर रही हैं उन चीजो को प्रोपर्ली कर रहे हैं यहां पे आप और वो properly काम करे रहा है, उसके लावा med easily my account तो यहांपר आते हैं तो यह सारा properly हमारा काम कर देह है, my account में यह data set है, अगर मैं इसको basically, लेट से यहां पर change कर देता हूँ, खुछ तो यह data update होगा, यहांपर आईएंचे, वाफिस अगर हमारी पे जाते हैं, तो वो data updated रहेगा यह सारी चीज़ें हमारी यहां पे complete होगी है next जिस चीज़ें हमने काम करना है वो यह है कि जब हम किसी news को view करें तो यह page हमारा रहे गया last time हमने एक video इस पे start की थी लेकिन उस video में हमने बाकी चीज़ों को cover करने के बाद इस चीज़ को miss करें चुके थे तो यह चीज़ हम आज की वीडियो में cover करेंगे चलते हैं वीडियो के तरफ मैं यहां पे browser को open कर लूँगा और यहां पे साथ ही code editor को भी open कर लूँगा और इस page तक हम आजाएंगे news detail page यह और यहां पे हमारे पास already data आ रहा है last time हम ने यह खाँ महां पे complete कर लिया था और बाद में आगे move on गया अब सिरफ इस data को use करना है और that's it show करवाना तो उसके लिए मैं एक sub component बना लूँगा const news detail content react.functional component return let's say के अभी के लिए यही return कर लें और यहां पर let's say के अगर यह data है तो यहां पर यह return कर लें और इसका हमें चाहिए एक type का hopefully आपने guess कर लिया और यह क्या receive करेगा यह receive करेगा news item data आई news item और यहां पर sorry यह इसके साथ यह हो गया और अगर इसको सेफ करता हूं यहां पर यह आगया सबसे पहले अब यहां पर मुझे एक बॉक्स चाहिए और उसको हम कलास देंगे उन्टेनर की इसको बेसिकली पी वाइ कह लें या जो भी आपने गाना है पी तो ओके पी वाइ ही कर लेते हैं इसक बाद अब नेक्स मुझे यहां पर एक इमेज चाहिए और उसका सोर्स आपने कैस कर लिया होगा इसका सोर्स जो है वो यह होगा डॉट इमेज युर्ल और उसमें आयर्ट का ट्राइक यह होगा जो के टाइटल पे होगा और सेफ करते हैं ओके नौट बैट बेसिकली यहां पर एक चीज जो हमने करनी है यहां पर हम राफिस आते हैं और देखते हैं कि अगर कोई और इमिज सेलेक करते हैं तो उसका साइज इतना ही रहता है कि चेंज हो जाता है इस वजह से हमने खुर्किस करना है कि यह इस तरह भी इज़ना करें तो इसके लिए मैं लेक से के फ्लैक्स यूज करता हूँ करता हूं पके बांक्स ही उसमें यह-पर्स करता हूं ओके और अब इसकी जो विर्थ है वो हमने क्या रखने है उसके लिए मुझे थोड़े स्केल्स चाहिए के कॉंस्ट होफुली आपने गैस कर लिया और अगर ये लाज्ड स्क्रीन है तो और मैं डिलेक्ट इसकी विर्थ ही सेट करूंगा अगर लाज्ड स्क्रीन है तो मैं चाहता हूं कि ये जो है फॉर्टी परसेंट ऑफ स्क्रीन कवर करें और इस पर पहले मैं काम ड़ लेता हूं इसको जस्किफाई सेंटर करना है अलाइन सेंटर करना है अगर नहीं है और डेक्स्टॉप है तो लेट से मैं चाहता हूं कि ये 50 परसेंट कवर करना है यहां फिर लेट से कम खुंगे है तो अगर नहीं है और यह यह ऐसे होगा और टेबलेट यह इस टेबलेट तो मैं चाहता हूं कि यह 85% अदर्वाइस यह 90% और यहाँ पर यह हो गया और यह basically जो image होगी इसकी जो width होगी width 100% height 100% and object fit हम करेंगे वो उसकी मैं class name से कर लूँगा object fit cover fit object cover तो यह हम यहाँ पर आजाएंगे यह मैं खतम कर दूँगा यह शानी लग रहा object fit cover once again यह CSS की property है यह CSS आपको सीखनी परेगी उसमें कोई asuch shortcut नहीं है यह हो गया और एक दफाइस को try कर लेते हैं कि responsive scales में एक ऐसी है यह large है इस large कम होते होते यह हो गयी desktop उसके बाद कम होते होते यह हो गया basically यह शाइड desktop हुआ है और यह ज्यादा ही है नहीं कि टैबलेट में ही है तो ठीक है नीचे आते आते यह इतनी हो गई और अब यह चलती जड़े गई ठीक है इतनी बुरी नहीं लग लग रही डन है move on देटे है next मुझे यहां पर एक heading चाहिए और उसमें आपने guess कर लिया और अपर title आजाएगा और यहां पर आकर देखते हैं यह है और इसको center align करना है align center और इसका size मुझे ज्यादा चाहिए size next size क्या है nine क्या होता है okay not bad तो इसको आप कर देते हैं once again यही होगा तो यह है तो nine और अगर कम है तो seven अगर कम है तो let's say six और अगर कम है तो five यह बहुत ज्यादा बढ़ा है इतना नहीं eight okay बहुत है margin talk चाहिए margin talk let's say four okay not bad इसको नीचे ले आओ और अगर मैं नीचे okay eight के बाद seven जो के ठीक है तो इतना ज्यादा उसके बाद five six five ठीक ही है done है उसके बाद margin white यह फिर ठीक है margin bottom जो है यह मुझे ज्यादा चाहिए let's say eight चाहिए okay eight के साथ चलते है इसको five कर लेते है और यहां पी आप मुझे text चाहिए और इसमें भी hopefully आपने guess कर लिए होगा क्या आएगा जिसमें आएगा news data dot long description यह आगया और यह पताने कैसे आएगा वेल यह जैसे भी शो हो रहा है यह बहुत ज्यादा इसको six करके देखते है okay है उपर से कम करते है okay और अगर मैं यह उपर ले जाओ ठीक है margin top मुझे पर इतनी जोड़ नहीं है margin top मैं टो कर देता हूँ और let's say otherwise six और यह बस मैं नीचे देखना okay यह okay है मुझे इसके नीचे बस यह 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 इसको उपर चलिए let's say five okay और इसको फरक नहीं परा तो इसको हम उठाके यहां तो यह flex को देशेटें flex भी देशेटें margin bottom six okay और इसके बाद last भी जो मुझे चाहिए एक button चाहिए button और class sorry इसको import में किया class w full और on click open news url और view news external page यहां पे external page link और इसको हम create कर देंगे यहां पे cause this use callback यह यह dependency में सिरुपर सिरुपर यह तब ही हो जब इसका external url चेंज हो है और sorry यहां पे ब्राउजर डॉट ओपन ये डॉट नियोस यूर और केस को क्या मसला और अगर ये है तो इफ दिस देन देन और ये कंडिशन यहाँ पे भी होनी चाहिए कि अगर लिंक है तो ही ये शो करो अधर वाइस ये शो करने की भी कोई ज़िए रखने है ये लगए एक चीज़ रफ रह जाएगी वो इन दोनों के दर्मियान स्पेसिंग है तो अब यही काम करूँगा इसको यहाँ से खत्म करूँगा और इसको मैं बॉक्स में रैप करूँगा इसको लगए दे दूँगा और इसको मैं उपर मॉफ कर दूगा इसी के साथ ये कम्प्रीट हो जाएगा और ये भी इसको कर्ट करते हैं और ये हो जाएगा इसमें क्लिक कोई करेगा तो वो एक्स्टर्णल लिंक कर चला जाएगा अगर ये बॉपन हो जाएगा प्रॉच नहीं होगा उसमें हम कुछ नहीं कर सकते किसी का कोई लिंक नहीं किन्ही नहीं होगता तो वो हम सही किल नहीं कर सकते अंकी लोगन यस के वो हमें प्रोजेक्ट देए ओके ये मेरे क्याल से शायद चल जग जा değil यह आपके सामने हमारा यह काम कम्प्लीट हो गया नेक्स्ट अब नेक्स्ट वीडियो में हमें एक तफा एप की टेस्टिंग करेंगे और फ्रेंट और बेकेंड कोड में जो डुब्लिकेटिड या रेपीटिड कोड था यहां कोई अन्यूस फाइल है उसको खतम करेंगे यह थी आज की वीडियो होफ़ली आपको आज की वीडियो बहुत पसंद रही होगी वीडियो के रिलेटिड कोई भी क्वेस्टिंग करें मैं उसका जवाब दूँगा आज की वीडियो में हमने इस जो न्यूस डिटेल स्क्रीन है इसको डिजाइन किया उसके लावा बाकी जो हमारी स्क्रीन पे वह पहले से ही डिजाइन थी और इसी के साथ हमारा यह कोर्स है वो कंप्लीशन की तरफ जा रहा है इस कोर्स के रिलेटिड कोई भी आपकी सजेशन है या कोई बेसिकली फीडबैक है तो प्लीज उसे जरूर कमेंट सेक्शन में मेंचन करें यह बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है और चैनल की बेसिकली जो होती है एप्लीज इसे किया करें वीडियो को लाइक शेर एंड कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इस कोर्स को और बाकी सारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपनी कम्यूनिटी में फ्रेंट लिस्ट में और सोशल मीडिया पर शेर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसे फाइ जो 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 झालए कर दो झालए कि अजय को भी आजा है